Hello students, today we are going to learn English verbs worksheet for class second. Okay, identify verb, आपको verb को identify करना है, okay, किस तरह identify करना है? Look at the picture blue and choose the correct past tense verb for that sentence, okay, आपको क्या करने है? Past tense के verb को choose करने है, जो कि यहाँ पर इस picture के नीचे दिये गए है, okay, तो आई हमें स्टार्ट करते हैं, रस्किन डाइज इस लेप्टॉप टू हाट्वेर स्वाप फोर रिपेयर, तो वाट इस दे राइट वाप्स पोर इट, यहाँ पर बोला है पास्टेंस, पास्टेंस में कौन सा है? है, took is the past tense, okay, took is the past tense, b, रस्किन took is laptop to the hardware shop for repair, जो रस्किन था, वो अपने laptop को hardware इस ले जाता है, रिपेयर कराने के लिए, okay, के टूक, इस दे राइट वर्प्स, ओके, समुल्स डॉग, यहीं समुल्स का डॉग, डाइस लाउडली वे ने दिफ ट्राइट टू ब्रेक इन्टू इस हाउस अस्टरे, दिन पास्टेंस आप कैसे पाचानेंगे, जिसके लास्ट में एडी, यहां पर इसका पास्टेंस बा समुल्स डॉग, यहां पर टूख होगा, समुल्स डॉग बारक्ट, लाउडली वे ने दिफ ट्राइटू ब्रेक इन्टू इस हाउस अस्टरे, ओके, जब समुल्स की घर कुछ चोर आते हैं तो वो क्या किया, उस चोर को देखकर वो काफी चिलाने लगा या भोकने लगा क ठाउक था, एकर वे तो यॉग इस, मा जब साइब लगा टाह वा टॉग्तना लगा अस्टिव ब्रेक वाट ञांट्स यॉट्वू, यॉट वाट वाट लगा मा जब साइब को यॉटूख गोट बाट ते इस वाट रह रह वाट पॉट जा टूगा लगा अस्टिव धिला हमारे लिए पिछली रात कापी अच्छा भोजन पकाई थी या डिस पकाई थी, कुट मिस पकाना. Fourth, the Thomas dashed very hard but failed to score good marks in the final examination. What is the right word? Study, studies, studying. Thomas studied very hard but failed to score good marks in the final examinations. Thomas जो था काफी अच्छा perform किया था, काफी अच्छा क्या किया था? Work hard किया था, लेकिन वो final examination में ज्यादा नमबर नहीं पास सका, वो काफी अच्छा पर्यास किया था, इस्टेश किया था, ठीक है? Our school team does the football tournament due to their dedication and commitment. Then choose the past tense. Our school team won, one means, जीत गया. Our school team won the football tournament. यानि हमारा जो school था, वो tournament match को जीत गया था, football tournament को match को जीत गया था, due to their dedication and commitment. क्योंकि hard work से और dedication से क्या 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 है, one tournament जीत गया था, then one is the W-O-N, one is the right works for this sentence. Okay, let's see the solution. Solutions आप यहाँ पर जैख सकते हैं, one by one करके. हैजी है,añचि है, रसके रसके रसके, रसकेड की रसकेड की रप्तोफ था हाब रेड़र क्या हाढद the ्हुटथ रसकेड रवरत न राथ हैं, जीतित बेड़र क्याइबों एस खौमर रसकेड करके रसक्या थाथा, कुट इस दराइ वास, okay, Thomas studied very hard but failed to score good marks in the final examination, okay, our school team won the football tournament due to their dedication and commitment, okay, thank you, अगर आपको आपको अच्छी लगिए, please like and subscribe my channel, thank you so much.